नमस्कार दोस्तों, आज की रात मैं आपको एक जादूई कहानी सुनाने जा रहा ही हूँ, जो आपको शान्ती और सुकून के साथ नींद की गोद में ले जाएगी. ये कहानी है The Secret Tent की, एक ऐसी जगह जहां जादू और शान्ती का संगम होता है. तो चलिए, आराम से बैठ जाएए, और इस अद्बुती अत्रा पर मेरे साथ चलिए. परसाद की हलकी फुहारों के बीच, आप एक घने हरे भरे जंगल में खड़े हैं. हवा में ताजगी और मिट्टी की भीनी-भीनी खुश्बू है. सामने आपको एक पकडंडी दिखाई देती है, जो जंगल के भीतर किसी रहस्यमाई जगह की ओर ले जाती है. इस पकडंडी पर चलते हुए, हर कदम के साथ आपको एक नई ताजगी और शान्ती का एहसास होता है. जंगल के भीतर, गहराई में जाने पर, आपको एक छोटी सी खुली जगह मिलती है, जहाँ एक सुन्दर, चमचमाता टेंट खड़ा है. इस टेंट के चारों और, नीली और सफेद रोशनी की छोटी-छोटी लाइटें टिम्टिमा रही है. यह टेंट किसी जादू की दुनिया का तवार लगता है, जो आपको भीतर आने के लिए आमंत्रित कर रहा है. टेंट के अंदर प्रवेश करने पर, आपको एक अजबुत दुनिया मिलती है. यहां मुलायम गत्दे, तकिये और कर्म कंबल है. चारों और चमकते सितारों की तरह चमचमाते क्रिस्टल्स हैं. यहां का माहौल इतना शांत और सुकून भरा है, कि आपको तुरंथ ही आराम का एहसास होने लगता है. यह जगह एक सपने की तरह है, जहां आप हर जिनता और ठकान को भूल जाते हैं. टेंट के अंदर आप आराम से लिट जाते हैं, और चारों और की शांती और सुन्दरता को महसूस करते हैं. क्रिस्टल से निकलती हलकी रोशनी और बाहर गिरती बारिश की आवाजें एक साथ मिलकर एक मधुर संगीत पैदा करती हैं, जो आपको गहरी नीन्द की और ले जाती हैं. इस समय आप पूरी तरह से शांती और सुकून में होते हैं. जैसे ही आप धीरे धीरे नीन्द की और बढ़ते हैं, आप महसूस करते हैं कि यह जातुई टेंट आपको एक अद्बुत यात्रा पड़ ले आया है. इस यात्रा के अंत में, जब आप टेंट से बाहर निकलते हैं, आप ताजगी और नई उर्जा से बाहर जाते हैं. यह टेंट आपको हमेशा याद रहेगा. एक ऐसी जगह, जहां आप हर बार शान्ती और सुकून पाने के लिए आ सकते हैं. अगर आपको यह कहानी पसंद आई हो, और आप ऐसी ही और कहानिया सुनना चाहते हैं, तो कृप्या सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें, और हमारे चैनल से जुड़े रहें. अगली बार तक, शुब रात्री और मीठे सपने.